अंग्रेजों ने IPL को बना दिया मजाक, एक बार फिर दिया धोखा। अब होगा बड़ा एक्शन, लपेटे में आएँगे कई विदेशी खिलाड़ी। नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ सपना दानू। स्वागत है आपका हमारी चैनल Sports Hour पर। IPL 2024 में अब कुछ दिनों का वक्त बचा है, लेकिन उससे पहले तमाम तरह की खबरें सामने आ रही हैं। कई टीम ऐसी है जिनके लिए अच्छी खबर भी आ रही है, तो वहीं कुछ टीम ऐसी भी है जिनके लिए बुरी खबर सामने आ रही है। और दिल्ली कैपिटल्स के लिए तो IPL बदलता मौसम हो गया है, क्योंकि जहाँ दिल्ली के लिए पहली खबर आई कि टीम के कप्तान rishabhpant वापसी कर रहे हैं, तो वहीं अब खबर आ रही है कि दिल्ली कैपिटल्स को एक विदेशी खिलाड़ी ने धोखा दे दिया है। वो कैसे, चलिए आपको बताते हैं इस रिपोर्ट में। दरअसल ipl 2024 के मिनी ऑक्शन में दिल्ली ने इंग्लैंड के harry brook को उनके बेस प्राइस 2 करोड़ से दो गुनी रकम में यानी कि 4 करोड़ में खरीदा था। लेकिन अब खबर आ रही है कि harry brook ने दिल्ली का साथ छोड़ दिया है, वो भी तब जब टीम अपनी प्लेइंग 11 बनाने पर फोकस करती है, IPL के लिए तैयारियां करती है, जिसके चलते दिल्ली के लिए ये बड़ा झटका हो सकता है। बताया ये जा रहा है कि harry brook ने IPL शुरू होने के आखिरी चरण में ipl 2024 का ये सीजन खेलने से मना कर दिया। उन्होंने अपना नाम वापस ले लिया है। आपको बता दें, इससे पहले harry brook ने भारत और इंग्लैंड के बीच खेली गई टेस्ट सीरीज में भी अपना नाम वापस ले लिया था और तब उन्होंने निजी कारणों के चलते छुट्टी ले ली थी। तब ब्रूक ने ईबीसी को उन्हें प्राइवेसी देने की मांग की थी और अब उन्होंने दिल्ली कैपिटल्स को भी एक तरीके से धोखा दे दिया है और अपना नाम वापस ले लिया है। साल 2023 में ब्रूक ने सनराइजर्स हैदराबाद के लिए खेला था। हालाँकि ब्रूक का IPL सफर कुछ ज्यादा लंबा तो नहीं है। उन्होंने IPL में सिर्फ 11 मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने 190 रन बनाए हैं और उनके नाम IPL में एक शतक भी शामिल है। लेकिन अभी वजह साफ नहीं है कि ब्रूक ने IPL खेलने से क्यों इनकार कर दिया, उसकी कोई जानकारी नहीं है। लेकिन ब्रूक ने धोखा इसलिए दे दिया है क्योंकि ये पहली बार नहीं है कि जब किसी विदेशी खिलाड़ी ने IPL से मुंह मोड़ लिया हो। ऑक्शन में इन खिलाड़ियों पर करोड़ों की बोली लगती है, लेकिन जब बात IPL में खेलने की आती है तब ये खिलाड़ी मुंह मोड़ लेते हैं, किसी न किसी वजह से अपने देश लौट जाते हैं या फिर कुछ खिलाड़ी बहाने बनाकर खेलने से इनकार कर देते हैं, जिसके चलते कई टीमों का कॉम्बिनेशन बिगड़ जाता है। जिसे लेकर पूर्व भारतीय क्रिकेटर आकाश चोपड़ा का बयान भी सामने आया है। उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हुए लिखा, IPL नीलामी में अंग्रेजी खिलाड़ियों को अपने जोखिम पर खरीदे। उन्होंने ये पोस्ट harry brook के लिए किया है और साथ में उन सभी विदेशी खिलाड़ियों के लिए जो IPL में खेलने से इनकार कर देते हैं। और आकाश चोपड़ा की ये बात एकदम सही है। अब मांग उठ रही है कि IPL के लिए कुछ नियम होने चाहिए जो खासकर विदेशी प्लेयर्स के लिए हों और उन खिलाड़ियों पर सख्ती बरती जाए। खैर, देखना होगा आगे क्या कुछ इस पर एक्शन होता है।
रूल्स बनते हैं। फिलहाल दिल्ली कैपिटल्स harry brook के रिप्लेसमेंट की तलाश में होगी और देखना होगा दिल्ली कैपिटल्स किस खिलाड़ी को उनका रिप्लेसमेंट बनाती है। साथ ही ये भी देखना होगा ipl 2024 में किन खिलाड़ियों के साथ दिल्ली कैपिटल्स प्लेइंग इलेवन बनाती है और किन तैयारियों के साथ मैदान में उतरती है। बहरहाल आपका दिल्ली कैपिटल्स को लेकर क्या कुछ कहना है कमेंट करके जरूर बताएं। और साथ ही जिस तरीके से विदेशी खिलाड़ी ipl शुरू होने से पहले अपना नाम वापस ले लेते हैं या फिर मुंह मोड़ लेते हैं, उन सभी विदेशी खिलाड़ियों को लेकर भी आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं।